बिहार का एक ऐसा गांव जहां से पिछले सात सालों से चावल जाता है और वो चावल अयोध्या जाता है Ram Lalla को भोग लगाने के लिए। इस चावल का नाम गोविंद भोग चावल है और पिछले सात सालों से हर साल जनवरी में तीन ट्रक चावल अयोध्या जाता है Ram Lalla के भोग के लिए और वो चावल इतना सुगंधित होता है, इतना स्वादिष्ट होता है जिसका कोई हिसाब नहीं है। कैमूर के भभुआ प्रखंड के मोकरी गांव की ये बात है। मोकरी गांव के लोग इतने ज्यादा खुश हैं उसका कोई हिसाब नहीं है और गांव के लोग की खुशी इसीलिए है क्योंकि वो लोग Ram Lalla के भोग में अपना चावल देकर कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं। ऐसा भी नहीं है कि वो चावल मुफ्त में वो लोग देते हैं, बकायदा उसका पैसा उन लोगों को दिया जाता है और वहां के जो किसान हैं वो वहां के चावल के उपज की जब कहानी सुनाते हैं तो लोग दंग रह जाते हैं। हम सबको पता है कि कैमूर में पहाड़ है, पहाड़ी इलाका है वो, और कैमूर के भभुआ प्रखंड का मोकरी गांव है। वहीं मोकरी गांव के जो किसान हैं वो गोविंद भोग चावल उगाते हैं। गोविंद भोग चावल की खासियत ये होती है कि वो इतना सुगंधित होता है कि क्या ही बताया जाए। उसका सुगंध इतना शानदार है, उसका स्वाद इतना अच्छा है कि उसी चावल को हर साल अयोध्या भेजा जाता है और तीन तीन ट्रक चावल हर साल जनवरी में वहां पर जाता है। अब उस उसके उपजने की सबसे शानदार कहानी सुनिए। कैमूर में पहाड़ है और पहाड़ से पानी का रिसाव होता है, यानी कि पानी पहाड़ के रास्ते नीचे सतह पर यानी कि जमीन पर आती है। वहीं पर मोकरी गांव पड़ता है। अब जब पानी आती है, मोकरी गांव में चावल का उपज होता है। उसी मोकरी गांव में पांच छह कुआं है। उस कुएं में पहाड़ से आया हुआ पानी जमा हो जाता है और वही पानी खेत में चला जाता है। कहा जाता है कि जब बुआई होती है धान की, तब खेत में लगातार पानी रहे तो फसल सड़ जाती है, उसमें कालापन आ जाता है। लेकिन खास बात यह है कि सालों भर पानी लगने के बावजूद वहां पर जो फसल होती है वो काली नहीं पड़ती है और और भी स्वादिष्ट हो जाती है उस पानी के चलते। जो गांव के किसान हैं मोकरी गांव के, वो कहते हैं कि ये सब माया है, इसीलिए क्योंकि अगर साल भर पानी लगा रह जाए खेत में और धान की बुआई हो जाए तो फसल का नष्ट नष्ट होना एकदम से जायज है। लेकिन आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि भभुआ प्रखंड के मोकरी गांव के जो किसान हैं उनके चावल नष्ट हो गए हों, उनका चावल खराब हो गया हो। उनका चावल कभी खराब होता ही नहीं है। और वो लोग कहते हैं कि ये प्रभु श्री राम की ही कृपा है कि उनका चावल ना कभी खराब होता है, ना उनमें कालापन आता है, ना उसके सुगंध में कोई दिक्कत होता है। अपितु वहां के किसानों का ये मानना है कि जो कुएं से पानी खेत में जाता है और कुएं का पानी जो है वो पहाड़ से आता है, उस पानी के चलते ही उस चावल में एक अजब प्रकार की सुगंध होती है।
उनका मानना है कि पहाड़ के जड़ी बूटी के वास्ते वहीं से होकर पानी नीचे जमीन पर आता है और उसी के चलते उस पानी में ही ऐसा कुछ है कि चावल एकदम शानदार होता है और जब चावल शानदार होता है तो वहीं का चावल अयोध्या जाता है, जिससे Ram Lalla को भोग लगाया जाता है। पिछले सात सालों से यह प्रक्रिया चल रही है और इस बार जब 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होगा, 22 जनवरी को Ram Lalla अयोध्या में विराजमान हो जाएंगे, तब भी वहीं के चावल से Ram Lalla को भोग लगाया जाएगा। और इस बात से भभुआ के मोकरी गांव के वो लोग एकदम ही खुश हैं। उनको लग रहा है कि उनके घर से चावल जाएगा भगवान राम के लिए, मर्यादा पुरुषोत्तम राम के लिए। और वो लोग सोच रहे हैं कि चलिए हम ना सही, हमारा चावल तो भगवान राम के पास पहुंचेगा। और चावल की खासियत बताते बताते वहां के लोग थकते नहीं हैं। कहते हैं कि ऐसा चावल कहीं हो ही नहीं सकता है जहां पानी लग जाए फसल में फिर भी फसल खराब नहीं हो, फिर भी फसल काला ना पड़े। और ये सब उस पहाड़ के पानी के चलते होता है जो तमाम जड़ी बूटियों को लेकर जमीन पर आता है और मोकरी गांव के किसानों का जो फसल है वो उसके चलते शानदार हो जाता है। बाकी Ram Lalla को लेकर कई कहानियां चल रही हैं, हम भी आपको सुना रहे हैं। इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।